Hey friends welcome back to my channel versatile Rosh और जो आज की वीडियो है, ये वीडियो भी अनबॉक्सिंग और रिव्यू रिलेटेड वीडियो होने वाली है। तो आगे video में मैं unbox करने वाली हूँ इस OnePlus के powerbank को, जो कि रिसेंटली मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया है। तो आगे video में मैं इसे unbox करूँगी, इसके फीचर्स बताऊँगी, इसे कैसे यूज़ करते हैं और ये फुल चार्ज होने में कितना टाइम लेता है और ये मैक्सिमम कितने फ़ोन को चार्ज कर सकता है। बाकी इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में भी बात करेंगे। तो अगर आप Powerbank लेने की सोच रहे हो तो ये video आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। तो video आप पूरी एंड तक देखो। तो चलिए फिर दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देर के। Let's go. तो दोस्तों, अगर आप इस प्रोडक्ट को अमेज़ोन से परचेज़ करते हो तो इस टाइप की पैकेजिंग में आपको आपका प्रोडक्ट मिल जाएगा चार से पाँच दिनों के अंदर। और पैकेजिंग की बात करूँ तो काफ़ी अच्छी मुझे इसकी पैकेजिंग लगी। अंदर से पूरा बबल रैप है इसमें तो कोई डैमेज नहीं हुआ है आ, मेरे प्रोडक्ट को। पैकेज के अंदर आपको एक बिल मिल जाएगा और Powerbank का बॉक्स मिल जाएगा। तो पहले बिल की बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो ये मैंने परचेज़ किया है एलेवन हंड्रेड में अमेज़ोन से। बाकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, अगर आप चाहो तो वहाँ से मंगवा सकते हो। और अब कर लेते हैं जल्दी से बॉक्स को ओपन। तो दोस्तों कुछ इस टाइप के ब्लैक एंड वाइट कलर के बॉक्स में ये Powerbank आता है, जिसके फ्रंट में एक साइड OnePlus की ब्रांडिंग की गई है और एक साइड लिखा है OnePlus power bank ten thousand M H black. तो टेन थाउजेंड एम एच जो है वो इसकी कैपेसिटी है बैटरी की। बाकी जो ब्लैक है उसका मतलब मैंने ब्लैक कलर में परचेज़ किया है। इसमें दो कलर वेरिएंट है, एक है ब्लैक एक है ग्रीन। तो जो आपको पसंद है आप उसे परचेज़ कर सकते हो। बाकी जो बॉक्स के पीछे अगर आप देखते हो तो यहाँ फीचर्स लिखे हुए हैं इसके, तो इसे मैं आगे डिटेल में आपको एक्सप्लेन करके बताने वाली हूँ। तो चलिए अब मैं करती हूँ बॉक्स की सील को ओपन और देखती हूँ अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बॉक्स के सबसे नीचे आपको एक रेड एंड वाइट कलर में two in one charging cable मिल जाएगी। इसका नाम टू इन वन इसलिए है क्योंकि ये दो तरीके के फ़ोन को चार्ज कर सकता है, एक टाइप सी पोर्ट वाले और एक दूसरा है माइक्रो यूएसबी वाले। बाकी जो क्वालिटी है इसकी काफ़ी अच्छी है और आप देख सकते हो डिज़ाइन भी इसका बहुत अच्छा है। इसे रखते हैं साइड और देखते हैं नेक्स्ट क्या है। तो ये है रेड केबल क्लब कार्ड। तो अगर आप OnePlus के यूज़र हो तो आपको इसके बारे में पता होगा, इसमें कुछ बेनिफिट्स मिल जाते हैं, जैसे कुछ पॉइंट्स मिल जाते हैं, क्लाउड स्टोरेज मिल जाता है।
नेक्स्ट हमें मिलता है मैनुअल गाइड और लास्ट में है ये प्यारा सा powerbank. बहुत अच्छा लग रहा है। मैंने इसे ब्लैक कलर में ऑर्डर किया है। ग्रीन कलर भी था पर वो मैंने इसीलिए ऑर्डर नहीं किया क्योंकि वो बहुत जल्दी गंदा हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताती हूँ powerbank के बारे में। तो powerbank के नीचे साइड आपको तीन पोर्ट मिल जाएंगे। जो फर्स्ट और जो थर्ड पोर्ट है वो आउटपुट है, उसमें कुछ इनपुट वगैरह नहीं है, उससे आप अपने फ़ोन वगैरह चार्ज कर सकते हो और आप एक साथ भी दोनों पोर्ट को यूज़ करते चार्ज कर सकते हो। बाकी जो करंट है वो सेम ही होगा दोनों में और जो ये powerbank है वो मैक्सिमम एटीन what तक की ही पावर दे पाएगा। बाकी जो बीच वाला पोर्ट है उसे मल्टी पोर्ट कहते हैं और इसमें इन आउट दोनों लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। तो इन उस केस में जब आप powerbank को चार्ज कर रहे हो और आउटपुट उस केस में जब आप powerbank से इसी पोर्ट के थ्रू कोई फ़ोन चार्ज कर रहे हो, तो इसीलिए इसमें इन और आउट दोनों लिखा है। तो powerbank के ऊपर साइड आपको ये चार डॉट दिखेंगे, इन्हें बोलते हैं पावर इंडिकेटर्स। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको इसके फीचर्स बता देती हूँ और अभी मैं एक ओवरव्यू देती हूँ, आगे इलेबोरेट करूँगी बहुत अच्छे से स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले बात करते हैं मटेरियल की। तो ये बना है पीसी का। पीसी का फुल फॉर्म है पॉलीकार्बोनेट और काफ़ी स्लीक डिज़ाइन है इसका, बहुत लाइट वेट है। जो इसका वेट है वो 226 ग्राम है, तो पॉकेट फ्रेंडली है, आप इजीली इसे कहीं भी कैरी कर सकते हो, ज़्यादा हैवी भी नहीं है, कॉम्पैक्ट इसका डिज़ाइन है, तो मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा। और इसके डायमेंशन 150 बाय 72 बाय 15 mm है और थ्री डी कर्व बॉडी के साथ ये आता है, जिससे एकदम परफेक्ट ग्रिप मिलती है। बैटरी की बात करूँ तो टेन थाउजेंड एम एच की इसकी बैटरी है और लिथियम पॉलीमर की ये बनी हुई है। तो दोस्तों, जैसे ही आप इस powerbank को राइट साइड घुमाओगे तो टॉप पर आपको एक बटन देखने के लिए मिलता है, इसे पावर बटन कहते हैं। तो इसके दो काम हैं। तो जैसे ही आप इस पावर बटन को एक बार प्रेस करते हो तो ये बैटरी लेवल दिखाता है। जो सामने इंडिकेटर आपने देखे थे, चार पावर इंडिकेटर मैंने आपको बताए थे, तो ये ऑन हो जाते हैं। जैसे अगर चारों के चारों ऑन हो गए यानी कि फुल चार्ज है, अगर दो ऑन हो रखे हैं यानी कि इसमें फिफ्टी परसेंट चार्ज है। पावर बटन को दो बार प्रेस करने पे ये लो करंट चार्जिंग मोड पे चल जाता है, जिससे आप लो करंट जो डिवाइसेस हैं उन्हें चार्ज कर सकते हो। जैसे नेक बैंड हो गए, स्मार्ट वॉचेस हो गए, तो इनको लो करंट की ज़रूरत होती है चार्ज होने के लिए, तो आप इस मोड का यूज़ कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, अब मैं करने वाली हूँ इसकी चार्जिंग टेस्ट और मैं इसे चार्ज कर रही हूँ थर्टी वॉट के वॉप चार्जर से। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ कि जैसे ही आप इसे चार्ज पे लगाओगे तो जो ये सामने पावर इंडिकेटर हैं ये ब्लिंक होने लग जाते हैं सीक्वेंस में, और जब एक बार आपका powerbank फुली चार्ज हो जाता है तो ये सारे के सारे जो पावर इंडिकेटर है वो स्टडी ऑन हो जाते हैं, कोई भी ब्लिंक नहीं करेगा। तब आपको पता चल जाएगा कि जो आपका powerbank है वो फुली चार्ज हो गया है।
तो देखिए दोस्तों, हमारा जो powerbank है वो फुली चार्ज होने वाला है, क्योंकि जो तीन डॉट हैं वो स्टेडी ऑन हो गए हैं और जो लास्ट वाला है वो ब्लिंक कर रहा है। तो जैसे ही ये भी ब्लिंक होना बंद कर देगा तो यहाँ पे powerbank फुली चार्ज हो गया है। आप देख सकते हो एक भी पावर इंडिकेटर ब्लिंक नहीं हो रहा है और आप पावर बटन से भी चेक कर सकते हो। एक बार आप प्रेस करोगे पावर बटन को तो बैटरी लेवल दिखा देगा। तो यहाँ पे मैंने इस powerbank को अच्छे से चेक कर लिया है। आप देख सकते हो जो पावर इंडिकेटर है वो एक ही बचा है और वो भी ब्लिंक कर रहा है, यानी कि इसका जो चार्ज है वो ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है। तो सबसे पहले मैंने इससे चार्ज किया अपना फ़ोन, यानी कि OnePlus seventy प्रो, जिसकी बैटरी है four thousand eighty five M H की, और इसने वन पॉइंट फाइव आवर में सिक्सटी परसेंट फ़ोन मेरा चार्ज किया और टू पॉइंट फाइव आवर में इसने हंड्रेड परसेंट मेरा फ़ोन चार्ज कर लिया। फिर मैंने इससे चार्ज किया OnePlus सेवन प्रो को, जिसकी बैटरी है फोर थाउजेंड एम एच की। तो ये powerbank उसे सिर्फ एट्टी परसेंट ही चार्ज कर पाया और फिर बस ये बंद हो गया। यानी कि मैं कह सकती हूँ कि जो इसकी कैपेसिटी है वो टेन थाउजेंड एम एच की नहीं है, अप्रॉक्स एट थाउजेंड एम एच की है। फिर मैंने इस powerbank को थर्टी वॉट वॉप चार्जर से फुल चार्ज किया, तो इसने चार से पाँच घंटे लिए फुल चार्ज होने में। तो दोस्तों ओवरऑल बात करूँ तो ये powerbank मुझे लुक वाइज तो बहुत अच्छा लगा, बट जो इसकी चार्जिंग स्पीड है वो कम है। अगर आप अपना जो बजट है वो बढ़ा सकते हो तो सेवनटीन हंड्रेड का एम आई का twenty thousand M H battery वाला जो powerbank है आप वो ख़रीद सकते हो। मैं आपको रिकमेंड करूँगी, वो काफ़ी अच्छा है। और अगर आप चार्जिंग स्पीड से कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो तो आप ये वाला powerbank परचेज़ कर सकते हो।
तो बस दोस्तों आज की video में इतना ही। I hope ये video आपको पसंद आई होगी। आई है कि नहीं आई है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना, और अगर कुछ कमी होगी तो वो भी बता देना। तो मिलते हैं अब मेरी नेक्स्ट video में। Till then stay healthy, stay safe and be connected.